जब भी टेरिस्ट का नाम आता है तो 95% इसलाम से रिलेटिटिटी बंदे सामने आते हैं अगर इसलाम इतना ही प्यार बाड़ता है तो आतंकी संगठन को कब बेंड करेंगे इसराइल तो आज देख रहा है हमने कशमीर में भी देखा केरल में भी देख रहे बंगाल में भी देख रहें हम तो कही सावर्षिके आतंकाल के समर्थन में जो लोग उतर रहे हैं वह फ्रलत विसजह करें जुलम होई जा रहा है वो कोई नहीं दिखाता इंडिया की नीज दिखाती नहीं है आपने यह देखा जुलम हो रहा है आज उसने मिसाइल छोड़ दी तो आपने यह देख लिए क्यों छोड़ दी क्या भारत में रहकर हमाज जैसे आतंगबादी संगठन का समर्थन करना सही है या गलत है गलत है तो जो लोग समर्थन कर रहे हैं जैसे अलिगर्ण मुसलिम उनिवर्सिटी में नारे लगाए गए या फिर यासर शाह ने समर्थन किया जो समाजवाधी पार्टी के नेता है ग प्रस्ताव निकालती हैं इसमर्थन जो लोग उतर रहे हैं वो गलत है या सही है क्योंकि बहुत लोग उसको जस्टिफाइब कर रहे हैं दो कुछ गलत भी है इसराइल और फिलिस्तीन के बीच में यू कहें कि इसराइल और नहीं से बीच में हमने तो ब्रॉटिन पर बात कही जाते कि वह तो इतिहास है अब इतिहास को भूल कर नई शुरुआत करने चैनल चाहिए 5,000 मिजार एक साथ ताग दी ये अच्या वो जब हमारे अधिवार यहसार ऍभार स्ट वाता तो इनके तिवार वाले दिन ठीक है तो फांचासर मिसाले दाग दे क puppies था हुं तूनुने भी तो मारा कितनों को आप देख सकते हैं कितने महाँ पर जब मुस्लिमों को मारा है जान से परानी बात है मक्तुन साल भी मारा है दो आस से दूसलिम हो हुआ देखाता इंडिय की न्यूज दिखाती नहीं बीवसी नीूज देखता है हुआ हु है और ओज तक पर देखो तो कुछ और है तो भी कहना चाहरे हैं कि मतलब 5,000 मिसाइल दागना गलत नहीं था ने गलत नहीं था क्यों जूलम हो रहा था क्यों साथ तो देगा न कोई न कोई इतने सालों से कोई किसी ने साथ ने दिया उस मुलक का कि हमेशा उस पर जूलम हुआ आप ने मिसाइल छोड़ दी तो आपने यह देख लिय centers क्यों छोड़ दी तो यह अपने जो 3डम बनाने की कोश्च कर रहे हैं इस्राइली नहीं से मस्जिद रखें नहीं से डेंपल बनाने की कोश्च करें यह कहानी माही खटब हो जाएगी जरूरी तो नहीं है से डेमपली बनाओ गया अगर इसे करते रोको तो लड़ाई जारी रहेगी अब यह भी तो है यह तो हमास को सोचने चाहिए नहीं पांच हजार रॉकेट दाग दिए 700 नागरिक मार दिए साथ से नागरिक मार दिए मैंने आपकी बड़ ठीक है हमारे कई स्टेट शहाद उससे बड़े होगे यह तो है यूपी स्टेट ही बढ़ा है हमारा असल में देखो में नहोंने इतना जुल्म करा और नहोंने तिवार वाले दिन काफी मुसलिमों कमारा इद पे रमजान पे श यह इसमें बताया जाता कि के इसमें बदा आ जाती यह चीज नट थी डेंबल बनेगा ना कोई मस्जिद चलेगी यह बन्य बन्य कर दें यह सारा में के लोस हो सकता था इतना दिमाग तो उनमें भी है करा नहीं पांक सार मिजाल ना ताग कर अगर मीटिंग कर लेते मैटर बंद कर दिया तो सही रहता है वो कहीं गलत नहीं था कि वो ना मस्जीद रेती ठीक है ना उस पर लड़ाई रेती ना इसाईयों को रहता कुछ मेंटर इसमें किसी की कोई टेंशन नीटी देखिए ऐसा है कि यह सारी चीज डिपैंड करती है जैसे कि मानसिक्ता क्या है हम जै इसी भी कम्यूनिटी में सारे लोग गलत है बट यह है कि जैसे मुस्लाम धरम है इसके अंदर आपने देखा होगा जब भी टेरिस्ट का नाम आता है तो 95% इसलाम से रिलेटिटी बंदे सामने आते हैं बाकी दुनिया में इतने सारे धरम है उसमें से कोई 0.5% लोग होंग उनका विरोध नहीं करते कि आपकी वज़े से पूरा इसलाम बदना विरोध किया कि आतंगवाद का समर्तन गलत है देखिए यह तो आतंगवादी अटैक है दूसरी बात यह देखिए जैसे चाहे हमारा कश्मीर ले लीजिए हमास ले लीजिए आप अचानक 5000 जार मिसाइल अब तक का इतियास में कभी पहल नहीं किया है और हमेशा उनको सपोर्ट किया है लेकिन लेकिन आप यह देखिए कि जितने भी लोग कश्मीरी पंडीत थें कश्मीरी पंडीतों को सरयाम मजजितों से यह अलान किया गया कि आप छोड़ दीजिए जिनकी पीड़ी दर 20% वो थे टेरिस्ट 80% जनता ने कहा कि हमारे भाई हमारे यहां है आप देखे कितनी सांस है हिंदुस्तान में मुस्लिम रह रहे हैं आप जम्मा मजजिद कितना अंग्रेचों से पहले देश हजार साल से राज किया बताओ कौन से हिंदुओं ने अटेक किया जिस तरह से यह लोग करते हैं आप कहीं भी देख लिए यह उनिवेस्टी में भी हुआ ना पंगा जवालनाल में हुआ सबी लोग इस्लाम से रिलेटेड़ी लोग क्यों महारा आते हैं आज भाई हमारे साथ मौजूद है भाई आप एक कंडेम कर दीजे उन लोग को जो अल्ला अकबर का नारा लगाते हैं अब नारा लगाते हैं जो नारा लगाते हैं वो कितने लोग लगा रहे हैं मस्जितों के भार मस्जितों पर फत्तर फेक रहे हैं लिजह समर्थन में लगाए नहीं तो मुसल्मान कहता है कि जो आतंग बादी इसलाम में नहीं होता है वो चाहिए कोई भी वह देश का भी नहीं होता है सबसे बड़ा कोशन यह है और आपने कही कि यह वाली बात कि फिलिस्तीन के साथ गलत हो रहा है तो फिलिस्तीन ने सबसे पहले साथ सहरों में घुसके इसराइल में तब इस बात को पहले सुनिए लोगों की जान जा सकती है तो चीज को रोक देने ही चाहिए ना अगर इतने टाइम से चल रही थी पहले अच्छे से जब चल रही थी आपको पता को इस ने अपने शहर को देखके इसराइल को देखके इसराइल की जंता को देखके इतनी पावरफुल कंट्री ता कि उसने साथ देशों को मुझे बल गिराया है क्यों यूएन को बटवारा करना पर इसी प्रकार से फिलिस्तीन पर अत्याचार भी दो कि आपको मैं एक बात कि समझे और दूसरा ये तुरकी वगर एगार ये सब क्यो चाहते हैं कि इसको खतम करना है या कोई और भी पार्च कुछ भी दरम हो वो कहते हैं कि नहीं सरफ इसलाम मानने वाला ही सबसे सरफसेट है बाकी को आप जान से खतम कर दीजिए यह कैसी मान सकता है बाइप प्रकरती ने तो सबको जीने का अग दिया है ना यहादी भी कर रहे हैं हिंदू भी कर रहे हैं अगर इसलाम इतना ही प्यार बाड़ता है तो आतंकी संगठन को कब बेंड करेंगे यह कह रहे हैं कि क्या नामे आज इस्राइल जो है इस्राइल तो आज देख रहा है यह चीज हमने कश्मीर में भी देखा मेवात में भी देखा केरल में भी देख रहे हैं बंगाल में भी कि आप जा रहे हैं कि ना वो निकल लिए रेली निकलती है तो तो बारत का प्रधान मंत्री 140 करोड का देश का प्रधान मंत्री कहता है कि अगर इस देश में सवीधान है सवीधान को मानतों तो नुपूर शर्मा के लिए सर्तन सजुधा के नारे क्यों लगाए उसे तो सजा कोड देता है तो अबने सजा दी कोड सजा देता ना एजन्डा देखो वीडियो बना कि अब रहा है कि आप लिए मुसलमान नहीं मारा मुंबई मन का जब जहनाजान है उसमें दो लाग मुसलमान मुंबई में आई हुए थे झी के खलत बाती है ऑब के मैंना उसमें बताई लुए चाह हरही है इस्लाम को मैं ठीडियों ओर्त लों हरो ने है हैं कितनी यूटूटब पर यूण रहा कितने प्राच फरकों कपं परह यह देश जाना है फॉल-एटकवाधी के जनानेव बुरहान वानी के समर्थन में नारे लगाना अब जलम समिंदा के नारे लगवाना आतक वाली सुनिए जेनियू में अल्लाव अकबल लिखा जाना उसका समर्थन करना कहा तक जाय जाय वहां उस पर नहीं बोलोगी जैसरी राम के नारे लगते हुए कहां पर पत्तर चले पर बुरहान वानी को आप सपोर्ट करोगे अब जल को सब पोर्ट करोगे जैसे यह बहुत बोल रहे हैं लेकिन अगर जितना जोश में बोलना ना तो शैदा माना अधिया थिए अगर आप आतंगवात के खिलाफ हो तो आप अति कामर का सपोर्ट क्यों करते हो वहला बुर्ख आप आप पोड़तक नहीं अभी आप जैसे कहा देश की मेडिया ने गंधी है के हमारे देश में फिलस्टीन की बर्बादी को लडाईयों को डिखाब दिखा यह बहुत क proclaim Trying कि तुम इसराइल इसराइल क्यों लेकिन को इस बात पर सवाल नहीं उठाएगा कि तुम फिलिस्तीन को क्यों दिखा रही हो हमारे देश कितना मीड़ा गिर चुका है अभी आप मैंने अंडी टीवी पे भी देखा था बीबी से भी देखा था अल जजीरा पर भी देखा था टावाइयर पर भी देखा था हमारे देश के जो पीडित लोग हैं उन्हें हीने दिखाएंगे हमारे देश के इनक का शोशन हो रहा हैं उन्हें दिखाएंगे लेकिन फिलिस्तीन को दिखाएंगे भाहत लोग हैं हमास समर्तन करते नज़र आरे alone मैं इस बात को आई किस्तन का युद्वा कोई भारत के साथ नहीं खड़ा होगा इन लोगों में से जो चाहे अलिगड मुस्लिम उनिवर्सिटियों चे जवालल नहरु उनिवर्सिटियों तो आज जंता के बीच आजम मौझूद थे और लगातार इस मुद्धे पर जो चर्चा चल रही थी इसर इसा गुट भी है जो इसराइल में हो रही आतंगवादी गती विडियों का समर्थन कर रहा है मजब के नाम पर समर्थन होता हुआ नजर आ रहा है फिर चाहे वह समाजवादी पार्टी की तरफ से हो कॉंग्रेस की तरफ से हो या अलिकड मुस्लिम उनिवर्सिटी में किये